नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी दिल्ली दौरे पर गए। दिल्ली में धामी साहब ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की, गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की, अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष J P Nadda से मुलाकात की। इनके अलावा भी कई केंद्रीय मंत्रियों और नेताओं से धामी साहब ने मुलाकात की। इन मुलाकातों को विस्तार से बताने की आवश्यकता मैं इसलिए नहीं समझता क्योंकि सारी बातें स्पष्ट रूप से सामने आ चुकी हैं। लेकिन बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि Uttarakhand के BJP के कई नेताओं की नज़रें नड्डा और धामी साहब के बीच हुई चर्चा पर आकर टिक गई है। खबर इस तरीके की आ रही है कि धामी और नड्डा साहब के बीच में जो बातचीत हुई उसमें पार्टी के कई नेताओं को एडजस्ट किए जाने को लेकर सैद्धांतिक सहमति बन गई है। एडजस्ट किए जाने का मतलब पार्टी कई ऐसे नेताओं को ऐसे ओहदों पर बिठा सकती है जिनका सरकार में महत्वपूर्ण रोल होता है। सीधी-सीधी बात कहें तो कई नेताओं को महत्वपूर्ण दायित्व दिए जा सकते हैं। जल्दी ही पहली लिस्ट जारी हो सकती है। इस तरीके की खबरें अखबारों में भी खूब सुर्खियां बटोर चुकी हैं। हालांकि मुख्यमंत्री जब प्रधानमंत्री से मिले, गृह मंत्री से मिले और तमाम दूसरे केंद्रीय मंत्रियों से मिल रहे थे तो बताया गया कि Uttarakhand में जीएसटी क्षतिपूर्ति सबसे बड़ी समस्या राज्य के सामने है। जीएसटी जब 2017 में लागू हुआ था उसके बाद से Uttarakhand को हर साल 5000 करोड़ रुपए का अतिरिक्त पैकेज केंद्र सरकार की तरफ से दिया जाता है। इसे जीएसटी क्षतिपूर्ति भी कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि जीएसटी लागू होने के बाद कई छोटे राज्यों को नुकसान हुआ और उसकी भरपाई केंद्र सरकार करती है। केंद्र सरकार का ये पैकेज 30 जून को खत्म हो रहा है, यानी जुलाई के महीने से या कहें कि अगले या कहें इस वित्त वर्ष से 5000 करोड़ रुपए का अतिरिक्त पैकेज Uttarakhand को नहीं मिलेगा। यही मांग लेकर पुष्कर सिंह धामी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले। प्रधानमंत्री ने उन्हें आश्वस्त किया है कि वो इस पर गंभीरता के साथ विचार करेंगे। वैसे प्रधानमंत्री की दरियादिली की बात कर लें या प्रधानमंत्री का Uttarakhand के प्रति विशेष प्रेम कह लीजिए, Uttarakhand को हो सकता है केंद्र एक बार फिर से दरियादिली दिखा दे और क्षतिपूर्ति करने के लिए 5000 करोड़ का पैकेज एक बार फिर से लागू हो जाए और अगले वित्त वर्ष में उसकी भरपाई होनी शुरू हो जाए। Uttarakhand पर्यटकों की, तीर्थयात्रियों की पहली पसंद है।
कुमाऊं मंडल के लिए विशेष पैकेज की मांग पुष्कर सिंह धामी ने की और साथ-साथ जो ऋषिकेश और उसके आसपास एडवेंचर टूरिज्म के लिहाज से ये क्षेत्र जो डेवलप हुआ है उसके लिए भी एक विशेष पैकेज की मांग की गई है। इसके अलावा भी जो केंद्र की बिजली परियोजनाएं हैं जैसे टीएचडीसी, उसमें उत्तराखंड की हिस्सेदारी को बढ़ाए जाने की मांग भी पुष्कर सिंह धामी ने की है। लेकिन इन मांगों की तरफ या इन खबरों की तरफ उत्तराखंड बीजेपी के नेता ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। उनका अब ध्यान सीधा-सीधा इस बात पर है कि कब केंद्र की हरी झंडी के बाद मुख्यमंत्री दायित्वों की पहली लिस्ट की घोषणा करते हैं। हालांकि इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री ने कुछ दिन पहले ही कर दी थी, जब कैलाश गहतोड़ी को मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड वन विकास निगम का अध्यक्ष बनाया था। कैलाश गहतोड़ी की बात वैसे थोड़ी अलग है, क्योंकि कैलाश गहतोड़ी ने मुख्यमंत्री धामी के लिए चंपावत विधानसभा की सीट की कुर्बानी दी थी। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी चंपावत का उपचुनाव रिकॉर्ड मतों से जीते और पुरस्कार के रूप में कैलाश गहतोड़ी को उत्तराखंड वन विकास निगम के अध्यक्ष पद की कुर्सी दी। इसके बाद अब सबकी नजर इस बात पर आकर टिकी हुई है कि नई लिस्ट का ऐलान कब होता है। बीजेपी के सूत्रों की माने तो 150 के आसपास लोगों ने अपने दावे पेश किए हुए हैं। मैं आपको बताऊं कि एनडी तिवारी के जमाने से लेकर त्रिवेंद्र सिंह रावत तक दायित्वों का बंटवारा एक बड़ी सियासत बनता है। एनडी तिवारी के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने उत्तराखंड में इतने दायित्व बांटे जितने शायद किसी भी मुख्यमंत्री ने नहीं बांटे थे। लेकिन त्रिवेंद्र सिंह रावत के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दायित्वों को बांटने में थोड़ी कंजूसी की थी और इसका नतीजा ये था कि उनके खिलाफ एक अलग तरीके की नाराजगी पार्टी के कई कद्दावर नेताओं में उभर कर आई थी जो अपना दावा पेश कर रहे थे। हालांकि ये भी देखा जाता है कि जो भी मुख्यमंत्री होता है वो सबसे पहले अपने करीबी या अपने चहेतों को ही दायित्वों से नवाजता है। त्रिवेंद्र सिंह रावत ने भी कुछ ऐसा ही किया था, उससे पहले के मुख्यमंत्रियों ने भी कुछ इसी तरीके का रुख अपनाया था। पुष्कर सिंह धामी क्या रुख अपनाएंगे ये देखना बेहद महत्वपूर्ण है। हालांकि उन्होंने अपने सबसे प्रिय नेता कैलाश गहतोड़ी को सबसे पहले और सबसे मलाईदार उपक्रम देकर उपकृत किया है। अब सबकी नज़र इस बात पर है कि कब नई लिस्ट का ऐलान होता है और कौन-कौन से वो नेता होंगे जिनको पहले लिस्ट में एडजस्ट किया जाएगा। पहले दायित्वों के स्थान पर लाल बत्ती शब्द का इस्तेमाल किया जाता था। गाड़ियों के ऊपर लाल बत्ती लगाकर दायित्वधारी घुमा करते थे। इससे उनका रौब पूरे क्षेत्र में बढ़ता हुआ नजर आता था। एनडी तिवारी के समय में लाल बत्ती काफी चर्चाओं में रही थी। लोकगीतों में या कहें स्थानीय भाषाओं में भी इसको लेकर हास्य परिहास होता हुआ नजर आया था। लेकिन पिछले कुछ वर्ष पहले लाल बत्ती लगाने की जो परंपरा थी उसे संवैधानिक रूप से खत्म कर दिया गया। यानी अब लाल बत्ती या नीली बत्ती बहुत सीमित संख्या में ही या सीमित दायरे में ही लोग लगा सकते हैं। जिन लोगों को आमतौर पर दायित्व दिए जाते हैं उनको लाल बत्ती की सुविधा नहीं मिलती। हालांकि कई नेताओं को कैबिनेट मंत्री और कईयों को राज्य मंत्री स्तर की तमाम सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन वो गाड़ी पर लाल या नीली बत्ती लगाकर नहीं चल सकते। इससे माननीयों का रुतबा या रौब थोड़ा सा कम तो हुआ ही है, लेकिन फिर भी दायित्वों के प्रति क्रेज बना हुआ है। अब देखना यह है कि पुष्कर सिंह धामी कब दायित्वों की घोषणा करते हैं और किन लोगों को एडजस्ट सबसे पहले वो करते हैं। जो लिस्ट सामने आएगी उससे अंदाजा लग जाएगा कि किस तरीके के लोगों को सरकार में शामिल पुष्कर सिंह धामी ने किया है। वैसे यहां पर एक सवाल और भी बनता है, क्या दायित्वों के अलावा मंत्रिमंडल विस्तार के बारे में भी कोई चर्चा हुई है या उसे खाली छोड़ दिया गया है? अगर ऐसा है तो फिर दायित्वों को लेकर इतनी मारामारी क्यों? क्योंकि कई विधायक इस बारे में अपनी दावे पेश कर रहे हैं कि अगर मंत्रिमंडल विस्तार होगा तो उनका नंबर आ सकता है। एक और महत्वपूर्ण बात, पिछली बार हमने देखा था कि जब दायित्वों का बंटवारा हुआ था उसमें विधायकों को किनारे रखा गया था, यानी कि ये माना गया था कि पार्टी ने टिकट देकर विधायक बनाकर उन्हें एक महत्वपूर्ण दायित्व तो दे ही दिया है। ऐसे में उन लोगों को मौका दिया जा रहा था जिन्हें विधायकी का टिकट किसी न किसी कारण से नहीं मिला था। देखना होगा किस तरीके से दायित्वों का बंटवारा पहले चरण में हो पाता है। साथियों, आज की हमारी इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगले रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात करेंगे। जाने से पहले दो विशेष आग्रह, हमेशा की तरह ये रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक ज़रूर पहुंचाइए। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नमस्कार।